नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी एजुकेशन क्लास में, जिसका नाम है Technical Father और मैं हूं आपके साथ दीपक चौहान। तो आज का जो लेक्चर रहने वाला है वो आप लोगों के लिए मोल्डिंग मोल्डिंग में जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उनके क्या सॉल्यूशन होते हैं उनसे रिलेटेड हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, जितनी भी वीडियो हमारी आती हैं उनके जो पीडीएफ नोट्स होते हैं अगर आप रिटर्न में लेना चाहते हो तो इस व्हाट्सअप नंबर पर आप कांटेक्ट करके हमसे ले भी सकते हो। और अगर उन लेक्चरों को आप लेना देखना चाहते हो तो Technical Father आप youtube channel पर जाइए, वहां पर Technical Father channel search करिए और उसकी जो Playlist होगी आप वहां पर जाकर सभी लेक्चर देख सकते हो जितने भी आ चुके हैं, ताकि आने वाले जितने भी लेक्चर होंगे या आज का जो लेक्चर है उनसे आप कोरिलेट कर सको, आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बन सके। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आज देख रहे हो, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, क्योंकि आने वाली जितने भी वीडियो हैं उनके जो नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो देखते हैं कि आज आप लोगों के लिए मोटिवेशन कोट क्या रहने वाली है। उत्साह बीते कल से सीखो, आज के लिए जियो और आने वाले कल से आशा रखो। तो आप लोग जानते हो कि आज से 2021 स्टार्ट हो चुका, आज पहला दिन है। तो सभी को टेक्निकल परिवार की तरफ से, Technical Father चैनल के परिवार की तरफ से आप सभी को न्यू ईयर की ढेर सारी शुभकामनाएं। जो भी आप लोगों ने सपने देखे हैं, जो भी आप लोगों ने लक्ष्य आप अपने रखे हैं, आपको उनमें कामयाबी मिले, यही दुआ हमारी रहेगी। तो आज का जो टॉपिक है, कभी आप लोगों ने देखा होगा कि Mould अचानक अगर बंद रह होता है और वो नहीं खुलता है, उसके क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं और क्या सोल्यूशन हम देख सकते हैं। और अगर वो ओपन होता है तो वो क्लोज नहीं होता है, तो उसकी क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं वो हमें आज देखनी है। तो सबसे पहले देखते हैं if mould is not opening, अगर मशीन आप लोगों की चल रही है और Mould open नहीं हो पा रहा है तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। मशीन के चलते चलते Mould अचानक खुलना बंद हो जाए तो इसकी क्या-क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण हम लोग देख लेते हैं, हालांकि बहुत सारे कारण हो सकते हैं, ये सिर्फ अंदाजा लगा जा सकता है क्योंकि आप जो बिल्कुल एक्यूरेट आंसर है वो आप लोग मशीन पर अगर आप हैं तो वहां पर आप वहीं पर देखकर ही बता सकते हैं कि रियल में क्या कारण है। लेकिन यहां से लेक्चर के अकॉर्डिंग तो आप लोगों को सिर्फ बताया जा सकता है कि कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। सबसे पहले हम कारण देखते हैं कि मेन मोटर स्विच का ट्रिप हो जाना। कई बार क्या हो जाता है, जो मेन मोटर होता है उसका जो स्विच होता है, एमसीबी होती है, वो ट्रिप हो जाती है, जिसकी वजह से Mould machine बंद हो जाती है, मोटर बंद हो जाता है और जो Mould होता है वो अपनी पोजीशन में ही, करंट पोजीशन में ही रुक जाता है और वो ओपन नहीं हो पाता। तो यह भी एक कारण हो सकता है। सेकंड कारण है पावर कट हो जाना। अगर आप लोगों की पावर ही चली गई तो Mould ही क्या, पूरी मशीन ही वो रुक जाएगी, तो तब भी Mould आप लोगों का बंद हो सकता है।
नेक्स्ट देखते हैं मटेरियल का खत्म हो जाना। तो आप लोगों ने देखा हो, सोच भी रहे हो कि मटेरियल के खत्म हो जाने से Mould का क्या लेना क्या लेना देना होता है। तो जैसे ही आप लोगों का मटेरियल खत्म होता है और उस वक्त रिफिलिंग हो रही होगी, तो जब रिफिलिंग होगी तो स्क्रू जो होगा वो रोटेट होता रहेगा कंटिन्यूअस, लेकिन वो पीछे नहीं जाएगा। और जब तक रिफिलिंग होती रहती है Mould को कमांड नहीं मिलती है और Mould भी बंद रहता है, वो ओपन नहीं होता है। तो आप लोग ये कह सकते हो कि जो भी मटेरियल है, <clears throat> material आप यूज कर रहे हो, अगर वो खत्म हो चुका है और रिफिलिंग कंप्लीट नहीं हुई है तो भी आप लोगों का जो Mould है वो ओपन नहीं होगा, वो अपनी करंट पोजीशन यानी कि क्लोज पोजीशन में ही रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> sorry, operation के बीच में हो तो सेफ्टी गेट अगर आप खोल देते हो किसी भी वजह से, कई बार क्या होता है अगर आप सेमी में मशीन चला रहे हो, ऑपरेटर मशीन चला रहा है, तो उसे गेट खोलना जल्दी से और जल्दी से नेक्स्ट साइकिल को स्टार्ट करना ताकि जो साइकिल टाइम है वो कम से कम आए, प्रोडक्शन ज्यादा हो, तो उसकी आदत बन जाती है कि जल्दी से गेट खोलो और जल्दी से क्या कर दो, पार्ट निकालो और फिर से गेट बंद कर दो। तो कई बार क्या होता है कि जो सेफ्टी गेट होता है ऑपरेशन साइड का, वो कई बार खुल जाता है, खोल देता है वो जल्दी में। अगर वो खुल जाता है तो Mould भी वो नहीं खुल पाएगा, वो वहीं पर रुक जाएगा। तो वो Mould, जब Mould ओपन हो रहा होता है तभी सेफ्टी गेट खोलना होता है, वरना उसे बंद रखना ही होता है जब तक कि पूरी कंप्लीट साइकिल ना हो जाए। नेक्स्ट देखते हैं वाल्व नंबर जो होती है, जो वाल्व नंबर एक होती है जो Mould को Opening का कार्य करती है, उसका अगर सही प्रकार से कार्य अगर वो नहीं कर रही है तो भी Mould आप लोगों का बंद रह सकता है। रिफिलिंग अगर आप लोगों की कंप्लीट नहीं हुई है, मैं आप लोगों को बता चुका हूं, अगर आप लोगों की रिफिलिंग या चार्जिंग कंप्लीट नहीं हुई है तो भी आपका जो Mould है वो बंद रहेगा, वो ओपन होने में प्रॉब्लम कर सकता है। लॉकिंग सिलेंडर जो होता है उसका जो ऑयल Opening के अचानक अगर वो ड्रेन हो जाता है, ठीक है, अगर वो ड्रेन हो जाता है सिलेंडर लॉकिंग वाला, तो भी Mould ओपन में जो है प्रॉब्लम आ जाती है। रिड्यूस इंजेक्शन प्रेशर के होने पर न न फीलिंग होगी और न ही Mould Opening होगा, ठीक है। अगर ये प्रॉब्लम आ जाती है तो ना ही फीलिंग होगी और ना ही Mould ओपन होगा। नेक्स्ट देखते हैं कूलिंग टाइमिंग, टाइमर का अचानक खराब हो जाना या किसी भी और टाइमर के खराब हो जाने के कारण लाइन क्लियर न मिलने के कारण Mould ओपन नहीं होता है। आप लोगों को पता होगा कि जो सिलेंडर लगे होते हैं, हाइड्रोलिक सिलेंडर लगे होते हैं, उनका काम होता है Mould को ओपन करना या क्लोज कराना, लेकिन वो भी तब काम करते हैं जब उन्हें डायरेक्शन मिलती है। और डायरेक्शन कब मिलती है? जब बाकी के कार्य पूरे हो जाते हैं। जैसे मैं बा, बात करूंगा अगर इंजेक्शन है, अगर इंजेक्शन आप लोग एक एग्जांपल से समझिए, अगर आप साइकिल टाइम देखते हो तो Mould आप लोगों का क्लोज हो गया। साइकिल टाइम में सबसे पहला जो टाइम आता है Mould क्लोज, Closing टाइम आता है। जब तक Mould Closing टाइम का जो आ, कमांड है वो इंजेक्शन को नहीं मिलेगी तो जब तक इंजेक्शन नहीं होगा, जैसे ही क्लैंपिंग फोर्स लगेगा, क्लैंपिंग फोर्स लगते ही मशीन क्या करेगी, डायरेक्शन देगी किसे, इंजेक्शन को, तो तुरंत इंजेक्शन हो जाएगा। जैसे ही इंजेक्शन कंप्लीट होगा तुरंत कमांड किसे मिलेगी, होल्डिंग को, तो होल्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही होल्डिंग कंप्लीट होगा तो डायरेक्शन किसे मिलेगी, रिफिलिंग को, तो वो रिफिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही रिफिलिंग स्टार्ट, अ, फिनिश होगी तो रिफिलिंग मशीन क्या, अ, कमांड देगी Mould को कि अब आप लोगों को क्या हो जाना है, आपको खुल जाना चाहिए, तो Mould क्या हो जाता है फिर ओपन हो जाता है। यानी कि एक दूसरे से ये सारी चीजें क्या करती हैं, कोरिलेट होती हैं। जब तक एक कंप्लीट नहीं होती तो दूसरी जो, अ, प्रोसेस होता है उसे कमांड नहीं मिलती है और वो ओपन या क्लोज या, अ, जो भी उसका वर्क होता है वो नहीं करता है। ठीक है, तो I hope कि ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होंगी। हाइड्रोलिक टेम्परेचर अगर हाई ना होने पर तो भी ये प्रॉब्लम आई। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि अलार्म आ जाता है, hydraulic temperature high, hydraulic temperature low, तो ये अलार्म कई बार आ जाता है। आप मशीन को बंद करते हो फिर से उसे चलाते हो तो उसका जो टेम्परेचर है वो एक टॉलरेंस में आता है, उसके बाद मशीन को स्टार्ट होती है। तो अगर ये भी प्रॉब्लम आ जाती है तो भी Mould आप लोगों का जो है करंट पोजीशन यानी कि Closing पोजीशन में ही रुक जाता है और वो ओपन नहीं होता है। नेक्स्ट देखते हैं कि अगर आप लोगों का Mould क्लोज नहीं हो रहा है, ठीक है, मशीन के चलते चलते Mould अचानक क्लोज होना बंद हो जाए तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है। सबसे पहले सेफ्टी गेट का पूरा बंद ना होना। कई बार क्या होता है, सेफ्टी गेट होता है, वहां पर सेंसर लगे होते हैं, लिमिट स्विच लगे होते हैं। अगर वो सेंस नहीं करते, लिमिट स्विच प्रॉपर वर्क नहीं करेगा तो, अ, मशीन का जो गेट है, जो सेंसर है, वो काम नहीं करेंगे और आप लोगों का Mould जो है वो क्लोज नहीं होगा। सेफ्टी लिमिट स्विच का प्रेस न होना, वो मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि अगर लिमिट स्विच लगा हुआ है, गेट के पास में ही वो लिमिट स्विच लगा होता है, वहां पर एक मैग्नेट लगी होती है जो वहां पर जाकर उसे गेट को रोक देती है लिमिट स्विच को प्रेस होने के बाद में। तो अगर वो काम नहीं कर रहा है सही से या पुश प्रेस नहीं हुआ है तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि Mould क्लोज नहीं होता है, यानी कि साइकिल स्टार्ट नहीं होगी। इजेक्टर का पीछे न जाना, ठीक है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि आप लोग जब Mould को चला रहे हो, मशीन को चला रहे हो, तो आप लोग इजेक्टर के यानी कि Mould के ऊपर इजेक्टर के लिए जो लिमिट स्विच यूज करते हो वो आप लोगों का प्रॉपर वर्किंग में होना चाहिए। जैसे ही मैंने बताया कि इजेक्टर का पीछे न जाना, अगर इजेक्टर बाहर निकला हुआ है और लिमिट स्विच आप लोग यूज नहीं कर रहे हो इजेक्टर की सेफ्टी के लिए, तो जैसे ही Mould क्लोज होगा तो वो क्या कर देता है, वो आप लोगों की कैविटी को भी तोड़ देगा और खुद की जो रोड होती है, इजेक्टर पिने होती हैं, वो भी टूट जाती हैं। तो बेस्ट यही होगा कि आप लोग जो इजेक्टर की सेफ्टी के लिए लिमिट स्विच यूज करते हो वो आप लोगों को वर्किंग में हो, होना चाहिए, उसे आप लोगों को मशीन चलाने से पहले चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और जब तक वो लिमिट स्विच प्रेस नहीं होता है तो इजेक्टर पीछे नहीं जाते हैं, यानी कि इजेक्टर अगर पीछे नहीं जाएगा तो Mould क्लोज नहीं होगा। इस प्रॉब्लम से भी Mould Closing की प्रॉब्लम आ सकती है।
नेक्स्ट देखते हैं, इलेक्ट्रिक वॉल का पीछे न जाना, तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है कि आप लोगों का Mould क्लोज नहीं होगा। एल एस अट्ठारह, ठीक है, उसका ना दबना, तो जब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। Mould सेफ्टी पीरियड का न दबना, जब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। यदि मशीन टोगल टाइप है तो उसमें देखे कहीं टोगल रेम तो नहीं जाम हो गई है, ठीक है। कई बार आप लोगों को जाम की प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकती है कि जो टोगल होती है आप लोगों ने देखी होगी, तो उसकी जो रेम होती है पीछे, अगर वो भी जाम हो जाती है तो भी ये प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलती है। टोगल रेम अप सिलेंडर में ऑयल प्रेशर का अगर ऑयल का जो प्रेशर है वही अगर कम है तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। एल एस वन को चेक करो कि कहीं वह अगर प्रेस नहीं हो पाई है तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर मैं थोड़ी सी मेंटेनेंस की बात करूं तो वायर कौन सी होती है, 80, 180 और ये 300, 500 और 130 को देखें कहीं इजेक्टर सिस्टम में कोई कमी तो नहीं है, ठीक है। ये मेंटेनेंस का थोड़ा वर्क हो जाता है। <clears throat> वॉल को चेक करें, करो कि वे ठीक प्रकार से कार्य कर रही है या नहीं कर रही है, ठीक है। कई बार वॉल भी जाम हो जाती है तो प्रॉपर वर्क करना वो बंद कर देती है। अगर कोई भी मशीन अगर उसका मेंटेनेंस, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस है, अगर वो सही टाइम टू टाइम होता रहे तो इन वॉल वगैरह में प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन अगर आप लोगों ने मशीन को लगा दिया, इंस्टॉल कर दिया और उसके बाद में उसे लगाकर भूल गए, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस वगैरह आप लोगों ने टाइम टू टाइम नहीं किया है, तो ये वॉल वगैरह ये प्रॉब्लम करनी स्टार्ट कर देती है, तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। पंप, पंप जो नंबर होता है पी टू का प्रेशर चेक करो, कहीं वो कम तो नहीं हो गया, अगर वो कम हो जाता है तब भी ये प्रॉब्लम आ जाती है Mould Closing की। अटेंसी फायर सिलेंडर जो है उसे भी चेक कर लेना चाहिए। हालांकि ये आप ऑपरेटर अगर हो या सुपरवाइजर हो तो ये आप लोगों का इतना वर्क नहीं होता है, ठीक है। तो देखो कि कहीं ऑयल का टेम्परेचर हाई तो नहीं हो गया, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि ये जो है अगर हाई हो जाता है तो जो मशीन होती है वो अलार्म दे देती है हाई टेम्परेचर का और वो वर्क नहीं करती है और Mould भी क्लोज नहीं होगा, यानी कि जो साइकिल है नेक्स्ट साइकिल है वो स्टार्ट नहीं हो पाती है। तो जितनी भी सारी ये प्रॉब्लम मैंने आप लोगों को बताई है, अगर Mould आप लोगों का क्लोज होने में प्रॉब्लम होती है, Mould का ओपन होने में प्रॉब्लम होती है, तो ये सारे आइडियाज मैंने या पॉइंट है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट वो आप लोगों को बता दिए हैं। तो इनमें से आप लोग इन पॉइंटों को अपनी सुविधा के अनुसार चेक कर सकते हो कि क्या आपको लगता है कि इनमें से क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये जो जितने भी पॉइंट है, अगर आप लोग इन्हें नोट्स बनाना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है कि आप अपनी डायरी लें, एक, एक रजिस्टर लें, नोटबुक लें और उसमें सारे पॉइंटों को नोट कर लें। अगर आप लोगों को टाइम नहीं मिलता है तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप लोग जो है हमसे ये सारे नोट्स, पीडीएफ के वीडियो के जो नोट्स होते हैं वो हमसे रजिस्ट्रेशन कराकर ले भी सकते हो, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को जो है शेयर कर दें वीडियो को अपने दोस्तों को, ताकि उन्हें भी बेनिफिट हो सके, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और एक बार फिर से आप लोग, आप सभी को जो नववर्ष है उसकी ढेर सारी शुभकामनाएं। खुश रहें और खुशियां बांटते रहें, अपनी फैमिली को प्यार दें और प्यार से रहें। तो तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।